है, मैं हर्षवर्धन जी से पूछ रहा हूं कि हिमालय क्षेत्र में भविष्य की सारी परियोजनाओं को रोककर उनका प्रोफेशनल इकोलॉजिकल उनकी जांच होनी चाहिए। फिलहाल सारे प्रोग्रेस प्रोजेक्ट्स रोके जाने चाहिए।
देखिए, मैं इसी पर थोड़ा सा आश्चर्यचकित हो जाता हूँ। जयराम रमेश जी ये कह रहे हैं और यूपीए की सरकार में एक समय में सोनिया जी जब यूपीए चेयरपर्सन थी तो जयराम जी को थोड़ा अपमानित मुद्रा में रहना पड़ा था। मैं उसके विस्तार में नहीं जाऊंगा, नहीं तो विषयांतर हो जाएगा। लेकिन ये जो परियोजनाएं हैं, सुप्रीम कोर्ट के पूर्व न्यायाधीश ए के सीकरी वो इसको मॉनिटर भी करते हैं। एनवायरमेंटल एक्सेस की जिसको कहते हैं ना कि असेसमेंट करने की जो बात है वो उनके जिम्मे है। 900 किलोमीटर की ये परियोजना, ये पता है कि ये 900 किलोमीटर की परियोजना है। चूंकि किसी भी परियोजना को जब आप जिसको कहते हैं टेंडरिंग होती है, जब अलॉट करते हैं तो वो सेक्शंस में ऐसे होती है। कभी ऐसा नहीं होता कि एक साथ 1000 किलोमीटर की 2000 किलोमीटर की परियोजना दे दी जाए। जिस भारतमाला की बात की जाती है तो, तो 10,000 किलोमीटर की परियोजना है। तो मुझे लगता है कि थोड़ा समझना चाहिए कि टेंडरिंग कैसे होती है, काम कैसे दिया जाता है। दूसरा, जो बॉर्डर सिक्योरिटी की बात है, हमारे अपने सैनिक उन्हीं जगहों पर, चाहे अरुणाचल की सीमा हो, चाहे नॉर्थ ईस्ट के दूसरे राज्यों से सटी हुई सीमा हो, या फिर पाकिस्तान से सटी हुई सीमा हो, किसी भी सीमा पर इसी तरह का हाल रहा।
हम्म।
और जो बात है ये सच है कि वहां रोड थी, कैसी रोड थी, पहले पैदल पैदल जा सकते थे, फिर रोड थोड़ी और बेहतर हुई। ये सब कांग्रेस के शासनकाल में भी हुआ है। बद्रीनाथ तक की यात्रा के लिए पहले थोड़ी ना यात्रा नहीं हुई, पहले लोग पैदल जाते थे, फिर थोड़ा ज्यादा हुई, गाड़ियां जाने लगी, और अब स्थिति है कि उसको बेहतर करने की कोशिश हो रही। इस बात पर मैं इंद्रेश जी की एकदम सहमत हूं कि इसका सेफ्टी ऑडिट होना चाहिए, लेकिन ऐसा हंगामा नहीं करना चाहिए कि जोशीमठ जैसा पीपली लाइव हो जाए, तमाशा इस तरह खड़ा हो जाए। और वहां भी सरकार ने पूरी संवेदनशीलता के साथ, तब भी यही pushkar singh dhami मुख्यमंत्री थे, वहां जाकर उन्होंने कैंप किया, जितने तरह के लोगों की मुश्किलें थी उसको समझा, जिन घरों में दीवारों में दरार आई थी उसको ठीक कराने का काम किया, जो लगा कि गड़बड़ हो गया दो होटल गिराए गए। मुझे लगता है कि अनप्लान्ड डेवलपमेंट नहीं होना चाहिए, लेकिन जो बुनियादी सुविधाएं हैं उसको तो हमें पहाड़ के लोगों को देना होगा। यह कह के काम नहीं चलेगा कि चलो ठीक है बड़ा अच्छा है। और मैं एक बात कह दूं, पहाड़ के लोग हैं, आज तक देहरादून से ऊपर गैरसैंण राजधानी नहीं जा पाई। क्यों नहीं जा पाई गैरसैंण राजधानी? वो पहाड़ के लोग जानते हैं क्योंकि सबको देहरादून रहना है।
मैखुरी साहब इस पर मुस्कुरा रहे हैं। मैखुरी साहब देखिए, अब आगे का रास्ता क्या क्या किया जाना चाहिए? क्या वाकई ये चारधाम प्रोजेक्ट जो है इसको रोकने की जरूरत है, या इसके सेफ्टी ऑडिट्स हो, इसके एनवायरनमेंट पर पड़ने वाले प्रभाव उसकी जांच हो?
नहीं,
आगे का आगे के लिए क्या जरूरी है?
मैं ये कह रहा था कि जोशीमठ में आज के दिन पर भी ऐसा नहीं हुआ कि उनके लोगों के घरों की दरारें पट गई हैं, ऐसा नहीं हुआ। लोगों के रीसेटलमेंट की भी व्यवस्था नहीं हुई। अभी भी जमीन सेफ है कि नहीं सेफ है और उनको कहाँ बसाया जाएगा ये अभी भी तय नहीं हुआ। तो इसलिए ये कहना कि जोशीमठ में सब ठीक हो गया, खाम खां का तमाशा हो रहा था, मैं समझता हूँ कि ये ठीक बात नहीं। और हम ये कह रहे हैं कि पहाड़ में आप कैसे विकास करेंगे उसका मैदानी पैमाना नहीं हो सकता, उसको मैदानी तरह से नहीं देखा जा सकता। और आप चूंकि उसी तरह से कर रहे हैं इसलिए बड़े पैमाने पर विनाश हो रहा है। और विकास का ये जो मतलब है, ये जो विकास का मॉडल, यहाँ ये विकास का जो मत, विकास हमारे यहाँ जो विकास का मॉडल है वो एक तरह से विनाश पैदा कर रहा है।
विनाश, ये बड़ा शब्द है मैखुरी साहब।
और ये कोई किसी सरकार की बात नहीं है। 2013 में हमने देखा केदारनाथ की आपदा हुई और उस केदारनाथ की आपदा के बाद भी यह सवाल खड़ा हुआ कि ये जो इतने बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स हैं और जिस बेतरतीबी से बनाए जाते हैं, सारे पर्यावरणीय मानकों को धता बताते हुए उससे विनाश पैदा होता है। 2021 में जोशीमठ के ही इलाके में रैणी तपोवन में वो फ्लैश फ्लड आया, उसके बाद एक परियोजना 13 मेगावाट की बह गई और दूसरी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट की टनल में 204 लोग कैद हो गए, वो आज तक नहीं निकाले जा सके, उनकी बॉडीज टुकड़े-टुकड़े में निकलती रहती है अभी भी। तो इन सारे घटनाओं का, दुर्घटनाओं का हम सबक क्या सीखेंगे? तो हम सबक सीखेंगे कि हम विकास का कौन सा मॉडल लागू करना चाहते हैं जिससे कि कम से कम नुकसान हो पर्यावरण का, प्रकृति का, पारिस्थितिकी का और मनुष्य का भी।
ठीक ठीक
और इस सड़क के प्रोजेक्ट में भी मैं आपको बताऊं कि ये कोई अकेली दुर्घटना नहीं है,
ठीक सर,
बिल्कुल।
इसमें दुर्घटनाओं की एक श्रृंखला है। मैं आपको सिलसिलेवार गिनवा सकता हूं कि, कि कब कब कहां कहां मजदूरों, मजदूरों के मरने की।
राइट। इंद्रेश जी, आज आज समय जरा कम है, लेकिन आपने जो बात कही बिल्कुल ठीक है, ये सबक तो सीखना पड़ेगा, हादसा तो हुआ तो उसका सबक तो लेना पड़ेगा।
हाँ।